Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस का चौवालीसवां वीडियो है एंड डेली बेसिस में आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ Physical Education के ऑल कंपटीशन एग्जाम के लिए। जैसा कि दोस्तों ये चौवालीसवां वीडियो है, पैंतालीसवां वीडियो के बाद मैं जो यूथ कंपटीशन का जितने पार्ट्स बच गए हैं उसको कंप्लीट कराना चाह रही हूँ। तो ये चौवालीसवां के बाद जो पैंतालीसवां है उसके बाद जो वीडियो आएगा यूथ कंपटीशन से बहुत सारे पार्ट्स का मैंने खेल मनोविज्ञान तक कंप्लीट करा दिया है। उसके आगे जो भी चैप्टर्स हैं उसको मैं कंप्लीट कराऊंगी एंड बीच बीच में और वीडियोज भी लाती रहूँगी। तो चलते हैं हम आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, श्वेत रक्त कणिका का दूसरा नाम है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। आरबीसी का वैज्ञानिक नाम एरिथ्रोसाइट, डब्ल्यूबीसी का यानी श्वेत रक्त कणिका का आपका ल्यूकोसाइट एंड प्लेटलेट्स का थ्रोम्बोसाइट वैज्ञानिक नाम है। तो यहाँ पे श्वेत रक्त कणिका का दूसरा नाम है leucocyte. Option number B right होगा। एंड जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं यह शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है एंड बैक्टीरिया से हमारी रक्षा करता है, विभिन्न रोगों से रक्षा करता है। क्वेश्चन नंबर टू है, जो अनुवांशिक विशेषताएं रक्तवर्ग, त्वचा के रंग, बाल, मानसिक दक्षता आदि का निर्धारण करती है, वे कोशिकाओं के अंदर मौजूद कतिपय सूक्ष्म कणों द्वारा नियंत्रित होती हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? तो दोस्तों आपको पता है कि ये सभी चीज़ें जीन के द्वारा संभव होती है। जो डीएनए होता है, आपके जो कोशिका होता है, केंद्रक में, केंद्रक द्रव में क्रोमेटिन जालिका होती है जो कुंडलित होकर क्रोमोसोम्स होती है, क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र, जिसमें डीएनए होता है। डीएनए, डीएनए जो है, जो क्रोमोसोम क्रोमेटिन होता है, क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र होता है, डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। डीएनए से जीन का निर्माण होता है और जीन जो है ये अनुवांशिकता का वाहक होता है। जैसे कि कुछ लक्षण माता पिता में संतान में पीढ़ी एक, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचते हैं, जिसे अनुवांशिकता का लक्षण कहा जाता है। अनुवांशिकता की खोज ग्रेगर जॉन मेंडल ने, जो ऑस्ट्रिया के पादरी थे, उन्होंने किया था। ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। अनुवांशिकी लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी को ले जाने वाले लक्षण को हम जो जीन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? आप सबको पता है दोस्तों, मिल्खा सिंह को कहा जाता है भारतीय फ्लाइंग सिख।
मिल्खा सिंह जो है आपके ओलंपिक में 1960 रोम में चौथा स्थान प्राप्त किए थे। 400 मीटर दौड़ में पैंतालीस दशमलव जीरो सिक्स सेकेंड में इन्होंने चौथा स्थान प्राप्त किया था। एंड एशियाई खेलों में उन्नीस सौ अंठावन एशियाई खेलों में इन्होंने 200 मीटर एंड 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीते और उन्नीस सौ अंठावन के कॉमनवेल्थ खेलों में भी इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया और अमेरिका ने इन्हें हैजर्ड अवार्ड से नवाजा था। क्वेश्चन नंबर चार है, शरीर की कोशिकाएं जिनमें शरीर की किसी भी प्रकार की कोशिकाओं में विभाजन तथा विशिष्टीकरण की क्षमता है और जो कई गंभीर बीमारियों पर शोध का केंद्र बिंदु है, उसे हम क्या कहते हैं? दोस्तों उसे हम कहते हैं स्टेम कोशिकाएं। क्या कहते हैं? स्टेम कोशिकाएं। स्टेम कोशिकाएं भ्रूण में पाई जाती है। स्टेम सेल के अंतर्गत अद्भुत क्षमता होती है कि वे विकसित होकर वांछित अंग का निर्माण कर सकता है। इस प्रकार चिकित्सा विज्ञान के लिए एक कोशिकाएं वरदान साबित हो सकता है। इसके माध्यम से विभिन्न अंगों का सफल प्रत्यारोपण किया जा सकेगा। अभी तक प्रत्यारोपण दान में प्राप्त अंगों के द्वारा अथवा अन्य जीवों के अंगों द्वारा होता था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सुअरों को मानव रियायसी से दूर रखना किसके उन्मूलन में सहायक है? तो दोस्तों यह जापानी इंसेफेलाइटिस जो रोग है उससे दूर रखना इसके उन्मूलन में सहायक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सामान्य मानव शरीर का तापक्रम कितना होता है? तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है और फ़ारेनहाइट में आपका अठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। तो यहाँ पे अंठानवे पॉइंट फोर डिग्री फ़ारेनहाइट आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, दोष युक्त वृक्क वाले व्यक्तियों के लिए अपोहन का उपयोग किया जाता है, इसमें निहित प्रक्रम है। Dialysis is use for people which defective kidney, the process involved in it is. तो दोस्तों अगर दोष युक्त वाल वृक्क वाले यानी किडनी वाले व्यक्तियों के लिए अपोहन का उपयोग किया जाता है, तो अगर किडनी खराब हो जाता है तो किडनी का कार्य क्या होता है? रक्त को फिल्टर करता है। रक्त को फिल्टर करता है तो जब वो काम नहीं कर पाता है तो उस कंडीशन में जो है कृत्रिम रूप से फिल्टर किया जाता है, तो उसे डायलिसिस कहा जाता है। तो इसमें वो प्रक्रम जो होता है वो परासरण दाब के कारण होता है। परासरण यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन का परासरण। डायलिसिस होता क्या है? डायलिसिस जो है पारगम्य झिल्ली के माध्यम से बड़े और छोटे कणों को अलग करना होता है। इसमें रक्त में से अपशिष्ट पदार्थ निकाल दिए जाता है और शुद्ध रक्त पेशी को परिसंचरण में पंप किए जाते हैं। जैसे कि जो हमारा किडनी होता है रक्त को फिल्टर करता है, तो इसके बारे में आप पूरी तरीके से जानना चाहते हैं तो आप उत्सर्जन तंत्र जाकर के देखिए एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के Playlist में। क्वेश्चन नंबर एट है, शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का विकास किसके तहत होता है? तो under which category personality development takes place in physical education? दोस्तों आदर्शवाद यानी कि आइडियोलॉजी के आधार पर होता है शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का विकास। आइडियोलॉजी यानी कि जो विचारों पर आधारित है आदर्शवाद, इसके प्रवर्तक हैं प्लेटो एंड प्रकृतिवाद के प्रवर्तक नेचुरलिज्म के रूसो एंड व्यवहारवाद यानी कि प्रयोगवाद के, के प्रवर्तक हैं जॉन डीवी एंड यथार्थवाद के प्रवर्तक हैं अरस्तु। क्वेश्चन नंबर नौ है, ईईजी से जिस अंग की कार्यप्रणाली प्रकट होती है वह है। तो सो ईईजी इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ, इससे मस्तिष्क की सभी अनियमितताओं का पता लगाया जाता है। एक होता है ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, जिससे हृदय की अनियमितताओं का पता लगाया जाता है। तो मस्तिष्क की ईईजी से मस्तिष्क की स्वतः विद्युत गतिविधियों को इलेक्ट्रोडों द्वारा रिकॉर्ड करने की प्रक्रिया को इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ कहते हैं। इसे बिना मस्तिष्क के, इसके बिना मस्तिष्क के भेद, मस्तिष्क के विभिन्न रोगों का ज्ञान हो सकता है, जैसे मिर्गी, मस्तिष्क के संक्रामक रोग, मस्तिष्क की टीबी, मस्तिष्क का कैंसर, मस्तिष्क का कृमि रोग इत्यादि सभी अनियमितताओं का पता लगाया जाता है ईईजी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर दस है, जापानी इंसेफिलाइटिस का कारक होता है, जैसे कि सुअरों के द्वारा भी ये फैलता है, तो ये एक विषाणु जनित रोग है। ये क्या है? एक वायरस यानी कि विषाणु जनित रोग है। यह बीमारी मनुष्यों में मच्छरों के काटने से होती है। विशेष प्रकार के वायरस अर्बोवायरस क्यूलेक्स मच्छरों में पाए जाते हैं। एक क्यूलेक्स मच्छर भी विशेष प्रकार के होते हैं, क्योंकि इनमें धान के खेत में प्रजनन करने की अद्भुत क्षमता होती है। जब ये मच्छर मनुष्य में काटते हैं तो अरबों वायरस मनुष्य के रक्त में पहुंचकर उसे संक्रमित कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, यहाँ भी आपको कौन सा सही सुमेलित नहीं है उसको देखना है। सभी सही सुमेलित है, इसमें से एक सही सुमेलित नहीं है, उसको आपको छांटना है। तो थायमिन यानी विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? बेरी बेरी, ठीक है, तो ये आपका सही है। एंड जो बी है विटामिन डी की कमी से सूखा रोग हो जाता है। विटामिन डी को वैज्ञानिक रूप से कैल्सीफेरॉल कहते हैं। विटामिन के जो है इसकी कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है। तो बांझपन जो होता है ये आपका इनफर्टिलिटी जो है विटामिन ई की कमी से होता है, इसलिए आपका सी गलत है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। और फोर डी है नियासिन। नियासिन जो है वह या नियासिन या निकोटिनामाइड विटामिन बी थ्री का वैज्ञानिक नाम है। और विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा चर्मदाह रोग हो जाता है, ये सही है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन लोहा का अच्छा स्रोत है? लोहा यानी आयरन का अच्छा स्रोत है। तो which of the following is good source of iron? इसमें पालक जो है सबसे बेस्ट सोर्स है आपका आयरन का। गाजर जो है विटामिन ए का, चावल कार्बोहाइड्रेट का। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कब हृदय आराम करता है? हृदय कब आराम करता है? When does the heart rest? तो दोस्तों दो धड़कनों के बीच में हृदय जो है आराम करता है। जैसे कि हृदय की जो क्रियाविधि होती है, एक धड़कन में जीरो पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है। तो जो atrial systole zero point one second, ventricle systole zero point three second होता है। एंड दोनों के बीच में जो रिलैक्सेशन होता है वो जीरो पॉइंट फोर सेकेंड होता है। दो धड़कनों के बीच में, दो सिस्टोल के बीच में जो डायस्टोल होता है जीरो पॉइंट फोर सेकेंड जो हृदय होता है आराम करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग किसे कहते हैं? तो आप सबको पता है उत्तर एथेंस काल को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, संपूर्ण स्थिति का संगठन ही सीखना है। Who define learning is organization of the whole situation. दोस्तों इसको कोहलर ने कहा है। इन्होंने इनसाइट थ्योरी अंतर्दर्शन की जो धारणा है इन्होंने दिया है, इनसाइट थ्योरी दिया हुआ है इन्होंने, अंतर्दृष्टि सिद्धांत इन्होंने चिंपैंजी पर प्रयोग किया था।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली को में सूजन आ जाने से होने वाला रोग है। तो दोस्तों मस्तिष्क पर जो झिल्ली होती है उसे मेनिंजिस झिल्ली हो कहते हैं। इसी के अंदर तीन परत होती है, जो है आर्कनाइड, पैरामीटर, डायामीटर। तो इन्हीं के नीचे मस्तिष्क जो है सुरक्षित रहता है इन झिल्ली के नीचे। तो इसमें जो सूजन आ जाती है और कोई विकार होता है तो उसे हम मेनिंजाइटिस रोग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न कथनों में से कौन सही है? तो कौन सही है आपको देखना है। तो दोस्तों जो वन है कि मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि फीमर है, तो ये आपका राइट है, बात सही है। हैजा रोग जीवाणु के कारण तो विब्रियो कॉलेरी बैक्टीरिया के कारण होता है, ये भी सही है। एथलीट फुट रोग विषाणु के कारण होता है, नहीं दोस्तों ये गलत है, क्योंकि एथलीट फुट जो है वह फंगल डिजीज है। एथलीट फुट कैसा डिजीज है? फंगल डिजीज है, ठीक है, कवक से होता है। तो इस प्रकार वन और टू आपका राइट है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्न में से कौन सा रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ अनुत्क्रमणीय संश्लेष बना बनता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, carbon monoxide, जो रक्त के साथ रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ अनु अनुत्क्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, आपको मिलान करना है। ईईजी आप सबको पता है कि इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम मस्तिष्क के विकार को, मस्तिष्क की सभी अनियमितताओं का पता लगाता है। तो ए का क्या हो जाएगा? थ्री। एंड ईसीजी आपको पता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ये हृदय की सभी अनियमितताओं को पता लगाता है, तो बी का हो जाएगा फोर। ईओजी जो है आंख की अनियमितताओं को पता लगाता है, तो सी कट हो जाएगा टू। ईएमजी जो है ये मांसपेशी की अनियमितताओं को पता लगाता है, तो डी का हो जाएगा one. Three four two one किसमें दिखाई दे रहा है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Question number बीस है कि एक वर्णांध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है तो वर्णांधता के लक्षण उत्पन्न किसमें होंगे? तो दोस्तों यह पुत्रियों के पुत्रों में होगा, इसका प्रोसेस अलग है, ये अलग विधि से समझाना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, साल्क टीका निम्न में से किस व्याधि से संबंधित है? तो दोस्तों साल्क टीका जो है वो आपका पोलियो की व्याधि से संबंधित है।
साल्क ने इसका खोज किया था, जॉन ई साल्क ने। इन्हीं के नाम पर साल्क टीका पोलियो के लगाया जाता है। चेचक की टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने किया, इंसुलिन की खोज बेंटिंग ने किया, पोलियो के वायरस का खोज, पोलियो के टीके की खोज जॉन ई साल्क ने किया और टीबी की खोज किया यूरिन कालमेट ने। क्वेश्चन नंबर बाईस है, आपको सही मिलान करना है। दोस्तों मरासमस रोग जो है वो प्रोटीन की अल्पता के कारण हो जाता है। तो यहाँ पे एक सेकेंड, क्वाशियोरकर मरासमस दोनों होता है प्रोटीन की कमी के कारण, बट यहाँ पे क्वाशियोरकर मरासमस दोनों दिया हुआ है, बट थोड़ा अंतर है। जैसे कि जो हमारा क्वाशियोरकर रोग होता है, क्वाशियोरकर जो होता है यह प्रोटीन की कमी से होता है, तो बी का टू हो जाएगा। बी का क्या हो जाएगा, जैसे कि इस रोग में बच्चों का हाथ पाँव दुबला पतला हो जाता है एवं पेट बाहर की ओर निकल जाता है, यह प्रोटीन की कमी से होता है। तो आपका यहाँ पे मैं ए बी सी डी, तो बी का आपका हो जाएगा टू। और मरासमस रोग जो होता है वह आपका ये प्रोटीन की कमी से ही होता है, बट ये होता है कि इस रोग में बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं, लंबे समय से भूखे रहने के कारण होता है जीवाणु, ठीक है। तो यहाँ पे मरासमस ए का वन ही हो जाएगा, यानी दीर्घकालीन उपवास के कारण मरासमस हो जाता है, तो ए का वन ही हो जाएगा। टीबी जो है जीवाणु संक्रमण है, बैक्टीरिया से होता है, तो सी का थ्री हो जाएगा। हेपेटाइटिस बी जो है विषाणु यानी वायरस से फैलता है, तो डी का फोर हो जाएगा। इस प्रकार one two three four option number A आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड क्वेश्चन नंबर तेईस है, प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम है। तो दोस्तों इसमें आपका ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। जैसे कि आपका जैसे ही हमारा भोजन मुंह में जाता है तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन लार में उपस्थित टायलिन एंजाइम से होता है, फिर आमाशय में जाता है स्टोमच में, वहाँ इसका मुलाकात जठर ग्रंथि से निकलने वाले जठर रस, जिसमें जठर रस से पेप्सिन रेनिन गैस्ट्रिक लाइपेज आपका एंजाइम निकलता है। तो पेप्सिन जो होता है प्रोटीन का पाचन कराने में सहायक होता है, तो पेप्सिन को प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है पेप्सिन।
रेनिन जो होता है दूध के पाचन में सहायक होता है, दूध को कैल्शियम में बदलता है। और गैस्ट्रिक लाइपेज जो होता है वसा के पाचन में सहायक होता है, वसा को फैटी एसिड ग्लिसरॉल में बदलता है। फिर वह जाता है भोजन अमाशय से छोटी आंत में। छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, डेडिनम, जोजिनम, इलियम। तो जो डोडिनम वाला भाग है, पहला भाग, इसमें पित्ताशय नली और अग्नाशय नली दोनों जुड़ा रहता है। यहीं पे भोजन में पित्ताशय नली से आकर के पित्तरस मिलता है और अग्नाशय नली से आकर अग्नाशयी रस मिलता है। अग्नाशयी रस में एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन होता है। तो जो एमाइलेज होता है यह मांड को यानी कार्बोहाइड्रेट को घुलनशील शर्करा यानी कि आपके ग्लूकोज में बदलता है। दूसरा होता है लाइपेज। लाइपेज क्या करता है, यह इमल्सिफाइड वसाओं को पित्तरस की सहायता से के साथ मिल करके ग्लिसरीन और फैटी एसिड में परिवर्तित करता है। और जो ट्रिप्सिन होता है, जो अमाशय में प्रोटीन को पेप्टोन में बदला था पेप्सिन ने, उसको पेप्टोन और पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड अमीनो अम्ल में, में परिवर्तित कर देता है ट्रिप्सिन। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न यौगिकों में कौन सा एक शांतिकारक औषधि के रूप में प्रयुक्त होता है? तो इसमें जो पोटेशियम ब्रोमाइड है, ऑप्शन नंबर ए, एक लवण है जिसका शांतिकारक औषधि के रूप में प्रयोग होता है। इसका प्रयोग व्यापक रूप से मिर्गी के उपचार में किया जाता है पोटेशियम ब्रोमाइड का। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से कौन एक ऐसा पदार्थ है जो समुद्र में बहुतायत से प्राप्त होता है और एक विशिष्ट कमी वाली व्याधि में दिया जाता है? तो आप सबको पता है यह होता है आयोडीन। इस कमी से घेंघा यानी गोइटर रोग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, उन देशों में जहाँ के लोगों का मुख्य खाद्यान्न पॉलिश किया हुआ चावल है, लोग किस रोग से पीड़ित हो जाते हैं? दोस्तों पॉलिश किए हुए चावल में विटामिन बी वन की कमी हो जाती है, ठीक है, और यह बेरी बेरी रोग से पीड़ित पीड़ित हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कथन ए है कि कोई भी व्यक्ति, कोई व्यक्ति यदि कोई व्यक्ति हरी सब्जियां खाना बंद कर दे तो उसे रतौंधी हो जाएगी। कारण आर है कि उसमें विटामिन ए की कमी हो जाएगी। तो हरी सब्जियों के अलावा भी अन्य चीज़ों में भी आपके विटामिन ए पाया जाता है, तो ए को आपको पूर्णतः सत्य नहीं माना जा सकता। बात तो सही कह रहा है, लेकिन यहाँ पे ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है, ये भी सही हो सकता है, लेकिन ऑप्शन में डी दिया है कि ए गलत है और आर सही है। तो केवल हरी सब्जियों में ही नहीं, अन्य चीज़ों में भी विटामिन ए पाया जाता है। तो ज़्यादातर इसका ऑप्शन नंबर ए सही होना चाहिए कि ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है, परंतु यहाँ बुक में डी दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, किस शारीरिक प्रक्रम में थ्रोम्बिन का संबंध है? थ्रोम्बिन यानी कि ये रक्त को जमाव में सहायता करता है थ्रोम्बिन यानी प्लेटलेट्स। और जो आपका ब्लड प्लाज्मा में फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन होता है वो भी रक्त को जमाव में सहायता करता है। एंड विटामिन के रक्त के जमाव में सहायता करता है, कैल्शियम रक्त के जमाव में सहायता करता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, ओलंपिक खेलों में पहली बार शपथ कब आरंभ किया हुआ? तो ओलंपिक खेलों में शपथ का प्रारंभ 1920 एंटवर्प ओलंपिक से शुरू हुआ दोस्तों। एंड 1920 में ही जो ओलंपिक प्रतीक चिन्ह है, ओलंपिक झंडा, वो भी फहराना शुरू हुआ। ओलंपिक प्रतीक चिन्ह, ओलंपिक झंडे को 1913 में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने तैयार किया था। ये था आज के सेशन में उनतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, मैं अगले वीडियो में उसको डाउट क्लियर करूंगी। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो practice में, तब तक के लिए जय हिंद।